हेलो बच्चों, how are you? आज हम आपके लिए लेके आए हैं दोस्तों Art of Problem Solving में एक PROBABILITY का क्वेश्चन। तो दोस्तों यूट्यूब चैनल पे हमारे हम हर दिन आपके लिए लेके आते हैं एक question on advance concept of JEE। तो आज हम लेके आए हैं एक PROBABILITY का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन देखिए, पढ़ते हैं क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन में कहा गया है piece is broken off from each of the three identical rods. The break points are chosen at random. What is the probability that a triangle can be formed from the three pieces obtained? तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पे दिया क्या हुआ है, यहाँ पे हमारे पास तीन आइडेंटिकल रॉड हैं ऑफ लेंथ एल ईच, और इनसे क्या किया गया है दोस्तों, ये जो लेंथ एल है इनमें से हमें तीन पीसेस निकालने हैं, ठीक है, और इन तीन पीसेस से हमें ट्रायंगल बनाना है। तो मान लीजिए जो पहला पीस हम निकालते हैं वो एक्स लेंथ का है, जो दूसरा पीस हम निकालते हैं वो मान लीजिए वाई लेंथ का है, और जो चौथा पीस निकालते हैं यहाँ पे मान लीजिए वो जेड लेंथ का है, ठीक है। तो इस एक्स, वाई और जेड लेंथ से दोस्तों हमें करना क्या है, हमें बनाना है एक ट्रायंगल, हमें बनाना है एक ट्रायंगल कुछ इस प्रकार से। तो मान लीजिए वो ट्रायंगल है ए बी सी, जहां पे लेंथ एक्स, वाई और जेड यूज हो रहा है। तो क्या PROBABILITY है कि अगर हम कोई भी तीन पीस निकालते हैं from three rods of identical length, मान लीजिए वो लेंथ एल है यहाँ पे, तो वो तीनों पीसेस एक ट्रायंगल में तब्दील हो पाते हैं। दोस्तों हम सब जानते हैं कि ट्रायंगल बनाने के लिए ट्रायंगल इनइक्वालिटीज फुलफिल होनी चाहिए। ट्रायंगल इनइक्वालिटीज क्या होती है? ट्रायंगल इनइक्वालिटी होती है कि the sum of the two side should always be greater than the third, ठीक है। तो x plus y z से बड़ा होना चाहिए, y plus z x से बड़ा होना चाहिए, और x plus z y से बड़ा होना चाहिए दोस्तों। तो ये तीनों के तीनों कंडीशन हमारे फुलफिल होंगे तभी जाके हमारा ट्रायंगल बनेगा। तो आप आमतौर पे कोई भी तीन पीसेस से ट्रायंगल हो सकता है ना बना पाए। तो यहाँ पे हमें निकालनी है what is the probability that a triangle can be formed from the three pieces obtained. तो चलिए दोस्तों इस सिचुएशन को हम लोग इस प्रकार से देखते हैं कि हमारे पास जो एक्स वाई जेड हैं, हमारे पास वो एक्स वाई जेड हैं वो एक कोऑर्डिनेट की तरह हैं एक्स वाई जी, जहां हमारे एक्स वाई और जी पे रिस्ट्रिक्शंस इस प्रकार से हैं कि एक्स हमारा जीरो से लेके एल तक में हो सकता है, वाई भी हमारा जीरो से लेकर एल तक में हो सकता है, और जेड भी हमारा जीरो से लेके एल तक में हो सकता है। और इतना ही नहीं, हमारे एक्स वाई जेड पे ये तीन रिस्ट्रिक्शंस भी होने चाहिए, है कि नहीं। तो दोस्तों यहां पे मैंने इसी चीज को दर्शाते हुए एक क्यूब बना लिया है।
तो कहने का यह मतलब है कि जो हमारा पॉइंट है एक्स वाई जी, ये जो पॉइंट है P, it should be strictly within this cube, right. और इस क्यूब के डायमेंशंस क्या हैं? आज जैसे आप देख पा रहे होगे इस पिक्चर पे, इस क्यूब के डायमेंशंस एल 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 हैं, इसके साइड लेंथ सारे इसके सारे एल हैं। तो दोस्तों अब मैं इस थ्री डी ज्योमेट्री की मदद से इस PROBABILITY को SOLVE करने की कोशिश करूंगा। तो यहां पे हमें सबसे पहले ये ध्यान में रखना है कि दोस्तों ये तो हमारा हो गया सैंपल स्पेस। तो हमारा सैंपल स्पेस क्या हो गया? हमारा जो सैंपल स्पेस है वो हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ द क्यूब, ठीक है, वॉल्यूम ऑफ द क्यूब जो कि है एल क्यूब, ठीक है। अब हमें निकालना है हमारा फेवरेबल इवेंट्स। तो फेवरेबल इवेंट्स बेसिकली वो इवेंट्स होंगे और वैसे पॉइंट्स होंगे, या यूं कह लें वो रीजन होगा जो कि इन तीनों इनइक्वालिटी को फुलफिल करेगा। दोस्तों बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज। तो आइए समझते हैं ऐसा कौन सा रीजन होगा जो ये तीनों इनइक्वालिटीज को फुलफिल करेगा। दोस्तों सबसे पहले तो मैं चाहूंगा कि आप इस चीज को समझें कि जब हम कहते हैं x plus y equal to z, तो ये इक्वेशन होता है प्लेन का, ठीक है। हम सबने थ्री डी ज्योमेट्री पढ़ा हुआ है, x plus y equal to z is the equation of a plane, ठीक है। तो यहां पे इस पर्टिकुलर क्यूब में अगर मैं x plus y equal to z plane दिखाने की कोशिश करूंगा तो दोस्तों वो वैसा प्लेन होगा जो कि पास करेगा किन पॉइंट से? ओरिजिन से तो पास करेगा ही, तो जीरो जीरो से तो पास करेगा ही, साथ ही साथ वो पास करेगा एल जीरो एल से, एल जीरो एल से, क्योंकि L plus zero is equal to L which is x plus y equal to z, और साथ ही साथ जीरो एल एल से भी पास करेगा। तो आइए दोस्तों वैसे इस प्लेन को बनाते हैं यहाँ पे। सो जीरो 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 तो यहां पे है, L zero L, L zero L basically है आपका पॉइंट ई, तो एल जीरो एल है बेसिकली आपका पॉइंट ई। तो आइए मैं जीरो से ई को जोड़ देता हूं, ठीक है। अब है zero L L, zero L L है आपका पॉइंट जी, तो चलिए जी को भी जोड़ देते हैं और यहां पे बन के आता है दोस्तों आपका एक प्लेन जिसको मैं शेड करके दिखा रहा हूं यहां पे। आशा करता हूं आप उसको देख पा रहे होंगे, पिंकिश कलर में है ये, रेडिश पिंक कलर में है। तो ये जो आपका प्लेन है दोस्तों यही होगा आपका plane x plus y equal to z plane. अब अगर हम बात करें x plus y greater than z की, तो दोस्तों यहां पे जो हमारा रीजन होगा that would be on one side of this plane. तो हमें देखना है कौन सा रीजन हमारा यहाँ पे रिक्वायर्ड रीजन होगा। तो उसके लिए मैं एक सैंपल पॉइंट चूज करता हूं डी को। क्या डी इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है? नहीं, डी बिल्कुल इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। बट क्या एफ इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है? यस, एफ में अगर आप डालो तो ये बेसिकली ये ट्रू बैठता है। इसका कहने का मतलब क्या कि आपका जो रिक्वायर्ड पॉइंट्स होंगे वो इस प्लेन के इस तरफ लाई करेगा, इस तरफ लाई करेगा, ठीक है, प्लेन के नीचे तरफ, या यूं कह लें कि प्लेन के राइट के तरफ लाई करेगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी प्रकार से हम लोग बाकी सारे इनइक्वालिटीज को भी देखने की कोशिश करते हैं कि वो क्या रीजन बना के देते हैं और उस रीजन का जो वॉल्यूम होगा वो हमारा फेवरेबल इवेंट होगा। तो आइए देखते हैं, समझते हैं आगे। तो जो सेकंड हमारा जोन था वो था y plus z equal to x, ठीक है। Y plus z equal to x को कौन सेटिस्फाई करेगा? हालांकि जीरो तो करेगा ही करेगा, उसके अलावा हमें करेगा L zero L, ठीक है, और L L zero, ठीक है। तो यहां पे आप देख पा रहे होंगे कि y plus z is equal to x है। तो चलिए आइए उस प्लेन को भी हम लोग इस डायग्राम में दिखा देते हैं। तो जीरो तो ऑलरेडी हम लोगों ने शो कर दिया है। L zero L, L zero L, L zero L हमारा कौन सा पॉइंट है? एल जीरो एल हमारा वापस से पॉइंट नंबर ई है। तो मैं ग्रे कलर से दिखा रहा हूं, वापस से हमारा पॉइंट ई है, तो ई पे बना दिया मैंने। फिर क्या है, फिर क्या है? L L zero, L L zero, L L zero कहां होगा दोस्तों? एल एल जीरो हमारा पॉइंट बी है, एल एल जीरो हमारा पॉइंट बी है। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि एक ग्रे कलर की प्लेन मैंने यहां पे बना दी है, ठीक है, और मैं इसको शेड भी कर दे रहा हूं। ये हमारा हो जाएगा plane y plus z equal to x। अब दोस्तों हमें लास्ट प्लेन बनाना है। लास्ट प्लेन के लिए लास्ट प्लेन है हमारा x plus z equal to y। तो जाहिर तौर से ये ऑरिजिन से तो पास करेगा ही करेगा, उसके अलावा ये पास करेगा L L zero से और ज़ीरो एल एल से। यहां पे भी आप देख पा रहे होंगे कि x plus z is equal to y हमेशा ट्रू होता है। तो आइए इस तीनों पॉइंट को कनेक्ट करता हुआ प्लेन देखते हैं हमारे डायग्राम में। So L L zero, L L zero दोस्तों, एल एल जीरो कहाँ है? एल एल जीरो हमारा पॉइंट बी है और zero L L, zero L L हमारा पॉइंट जी है। तो दोस्तों आइए देखें हमारे डायग्राम को। ये रहा हमारा प्लेन, ठीक है। तो आपको दिख क्या रहा होगा कि एक ग्रीन कलर से बाउंडेड एक प्लेन हमारे फिगर पे है।
तो इन तीन जोन से बाउंड करता हुआ जो वॉल्यूम होगा दोस्तों वही हमारा फेवरेबल इवेंट होगा। तो दोस्तों आइए समझते हैं, इस डायग्राम से आपको बेटर व्यू मिल रहा होगा। यहाँ पे समझते हैं कि हमें किस पार्ट का और किस रीजन का वॉल्यूम चाहिए। तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे मैं एक आपके सामने थ्री डी स्ट्रक्चर को शेड करूंगा। ये जो थ्री डी स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हो जो मैं ग्रीन कलर से शेड कर रहा हूं दोस्तों, हमें इस थ्री डी स्ट्रक्चर का वॉल्यूम चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, उसके लिए मैं कुछ पिरामिड्स का वॉल्यूम निकालूंगा इस क्यूब के वॉल्यूम से। किस किस पिरामिड का वॉल्यूम मैं निकालूंगा इस क्यूब के वॉल्यूम से, आइए देखते हैं। जो सबसे पहला जो पिरामिड है जो मैं हटाने की कोशिश करूंगा यहाँ पे, so that I am left with the volume of the shaded part, वो होगा ये वॉल्यूम जो मैं आपके लिए येलो से शेड कर रहा हूं। आप देख पा रहे होगे कि ये एक पिरामिड दिख रहा है आपको। इस पिरामिड का जो वॉल्यूम होगा, तो वॉल्यूम ऑफ द पिरामिड, हम सबको मालूम है कि किसी भी पिरामिड का जो वॉल्यूम होता है वो होता है one by three area of the base, area of the base into height of the pyramid, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे जो एरिया ऑफ द बेस है, मैं इस चीज को यहाँ पे एरिया ऑफ द बेस मान रहा हूं, जो कि हो जाएगा हाफ ऑफ, जो कि हो जाएगा हाफ ऑफ एल स्क्वायर, क्योंकि ये जो नीचे का सरफेस है वो एक स्क्वायर है which is formed by side length L. तो जो बेस एरिया होगी पिरामिड की हो जाएगी half L square. Height of the pyramid already L है, height of the pyramid already L है, तो दे-, दोस्तों देख पा रहे होगे कि आप it becomes one sixth of L cube, ठीक है। तो ऐसे दोस्तों हमें तीन पिरामिड हटाने हैं। एक पिरामिड जो आप देख पा रहे हो अपने स्क्रीन पे वो, और दूसरा पिरामिड मैं आपको रेड कलर से दिखाता हूं यहाँ पे। दूसरा पिरामिड दोस्तों वो ये पिरामिड है, ये पिरामिड आपको दिख पा रहा होगा अब अपने डायग्राम पे, ठीक है। तो ये जो पिरामिड है, इस पिरामिड को अगर मैं हटाता हूं, और इतना ही नहीं दोस्तों, हमें एक और पार्ट भी हटाना है जो कि मैं आपको दिखाता हूं। हमें हटाना है ये पार्ट भी, ये पार्ट भी। यहां पर भी आप देख पा रहे होगे कि एक पिरामिड बन के आएगा दूसरे तरफ ही, एक्चुअली फिगर के पीछे है तो उसको शेड करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो।
और दोस्तों मैं आपको ये एनिमेशन के थ्रू दिखाऊंगा यहाँ पे, तो आप देख पा रहे होगे कि आप क्यूब है आपके सामने। अब धीरे धीरे मैं उन प्लेन्स को भी दिखाऊंगा। तो ये देखिए पहला प्लेन आपके सामने रेड कलर में, थोड़ी देर में आपको दिखेगा एक और प्लेन ब्लू कलर में, और फाइनली जो थर्ड प्लेन है वो भी आपको दिख रहा होगा, अभी ग्रीन प्लेन में आ चुका है। अब दोस्तों इस क्यूब को मैं थोड़ा रोटेट करके दिखाता हूं कि कौन से पिरामिड मैं हटाने वाला हूं। तो जो नंबर वन पिरामिड है मैं हटाने वाला हूं दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, अभी आपके स्क्रीन से हटता हुआ दिखेगा। और ये रहा पहला पिरामिड गायब हो चुका है। अब दूसरे पिरामिड पे चलते हैं जो कि मैं हटाना चाहता हूं यहाँ से। ये देखिए दूसरा पिरामिड भी चला गया। अब आने वाला है वो तीसरा पिरामिड दोस्तों जिसको मैं हटाने वाला हूं। गौर से देखिएगा, left side of the screen पे हटने वाला है। और बेसिकली दोस्तों जो रीजन बन के आया है इसी वॉल्यूम को तो हम निकालना चाहते हैं, यही हमारा फेवरेबल सॉल्यूशन जोन है।
The required region, the required region volume would be Volume of the cube which is L cube minus 3 times the volume of the 3 pyramids which we are going to remove. तो दोस्तों ये जाहिर तौर पे आ जाता है L cube minus half L cube, that is nothing but half of L cube. तो this is your favourable event दोस्तों, this is your favourable event. और हमारा जो सैंपल स्पेस था वो ऑलरेडी हम लोगों ने पहले ही देखा हुआ है, हमारा सैंपल स्पेस था एल क्यूब, ठीक है। तो सैंपल स्पेस है यहाँ एल क्यूब, फेवरेबल इवेंट है, है हमारा यहाँ पे, फेवरेबल इवेंट है हमारा यहाँ पे हाफ एल क्यूब। तो PROBABILITY ऑफ द इवेंट क्या हो जाएगी, PROBABILITY ऑफ द इवेंट हो जाएगी नंबर ऑफ और volume of the favourable event region divided by volume of the cube. Volume of the cube है एल क्यूब और ये दोस्तों बन के आता है हाफ। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो होगा probability is half, so there is a half a probability. तो दोस्तों यहाँ 50% PROBABILITY है कि अगर आप किसी भी तीन रॉड को लोगे और उसमें से तीन पीसेस निकालोगे तो वो तीन पीसेस दोस्तों बन के आएगा अ, अ ट्रायंगल। तो दोस्तों आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा कि कैसे हम लोग an experiment which is performed on continuum outcomes. So दोस्तों इसको कहते हैं कंटिन्यूअम आउटकम्स बिकॉज यहाँ पे जो हमारे आउटकम्स हैं वो एक कंटिन्यूअस स्पेस में है, वो डिस्क्रीट नहीं है जैसा कि हम ना आमतौर पे PROBABILITY में पढ़ते हैं। तो कंटिन्यूअम आउटकम्स के केस में हम लोग बेसिकली एरिया और वॉल्यूम का इस्तेमाल करते हैं PROBABILITY निकालने में। तो thank you so much for watching, have a good day and happy Diwali.